पिछले कुछ महीनों से हर महीने जब वेतन को लेकर बस से उतर कर सड़कों पर बढ़ते हैं तब उनसे मुख्याले से वेतन जारी होता है आपको बता दे कि पिछले करी तीन महीनों से यही क्रम चल रहा है हर बार कर्मचारियों को अपना वेतन लेने के लिए संघर्ज करना पड़ रहा है वही कर्मचारियों का कहना है कि यह सब इसलिए हो रहा है क्योंकि आधिकारियों की लापरवाही के कारण बजट में उनके वेतन का प्रवधान नहीं रखा गया है इसलिए महिने भर सरकार का ख़जाना भड़ने के बाद अंत में उन्हें वेतन के लिए लड़ाई लड़नी पड़ती है इसके साथ ही उन्होंने काया कि अब नौबत ऐसी आ गई है कि किसी भी दिन रोड़ वेज के कर्मिचारी बसों के फईयर जाम कर सकते है वही कर्मिचारीों का कहना है कि उन्हें ना तो सरकार इतने सालों से सेवाय रेने के बावजूद नियमित कर रही है और ना ही उन्हें समय पर वेतन का भुटान कर रही है वेतन समय पे ना मिलने के कारण उन्हें आर्थिक संकत भी छेलना पड़ रहा है घरों में बच्चों की फेश से लेकर अने खर्चे चलाने मुस्किन हो गए है वही रोड बेस करुचारी उनिया ने सरकार को चितावनी दी है इसके साथ ही सरकार उन्हें नियमित भी करे और उनके वेतन का प्रवधान भी करे उन्हें बार बार अपने कमाय हुए पैसे लेने के लिए परिशान न करे अन्यथा जब तक सरकार उनके वेतन का प्रवधान नहीं करती तब तक के लिए बसों के पईये जाम कर दिये जाएंगे आज भी दो घंटों के लिए बस अटे बंद किये जाएंगे